किंग कोबरा वर्सेस स्पेक्टल कोबरा इन दोनों के लड़ाई में आखिर कौन जीतेगा और क्या आपको पता है किंग कोबरा ठारा फीट तक हो सकते हैं लेकिन स्पेक्टल कोबरा उसे आधर यानी की 9 फीट तक होती है तो चलिए अब देखते हैं इन दोनों के बीच की लड़ाई किंग कोबरा स्पेक्टल कोबरा के बिल में घुज जाता है और उसे निकालने की कोशिस करता है और उसे निकाल भी लेता है फिर उसे निगलना सुरू कर देता है सबको पता है कि किंग आखिर किंग होता है लेकिन स्पेक्टल कोब्र को आधर निगल लेने के बाद भी वो जिंदा है और तडप रहा है पर अपसोस कि इसे किंग कोब्र निगल जाता है तो ऐसा ही एनिमाल फाइट्स के वीडियो देखने के लिए जाएगा